ब्रिटेन के शाही परिवार में एक युग का अंत हो गया। क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय के का निधन हो गया। 25 साल की उम्र में उन्होंने शासन संभाला था, गद्दी संभाली थी। 70 साल राज करने के बाद छियानवे वर्ष की उम्र में उनका निधन हो गया कल। सर, कहते हैं कि लंदन एक ऐसी जगह है जहां हर चीज़ की एक वैल्यू है, हर चीज़ का एक एक मॉनेटरी वैल्यू निकाली जाती है, चाहे जीवन की हो, चाहे पानी हो, हवा हो। कहते हैं लंदन में हर चीज़ की एक कीमत होती है। शाही परिवार कितना इंपॉर्टेंट है अगर हम देखें यूरोप की अर्थव्यवस्था के हिसाब से, ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था के हिसाब से?
हाँ, एलिजाबेथ, क्वीन एलिजाबेथ के निधन पर पूरी दुनिया में बहुत सारी चर्चाएं हैं। आ, हमारे हमने इसे दूसरे तरह से चलते चलते आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए हमने आ, इस खबर के साथ अपने आप को जोड़ा। आ, ब्रिटेन के राज परिवार का एक विवादित, एक भव्य, एक अलग सा इतिहास है, जो इतिहास दुनिया का साझा इतिहास है, क्योंकि दुनिया में, में एक बड़े हिस्से में ब्रिटेन की मोनार्की का राज था। लेकिन जैसा शुभम ने संकेत दिया कि जब लंदन का फाइनेंशियल मार्केट डेवलप होना शुरू हुआ और डेमोक्रेसी स्टेब्लिश हो गई, तो लंदन में ये मानने की, जानने की कोशिश की गई कि ब्रिटेन के मोनार्क्स की वैल्यू क्या है, है उनकी कीमत क्या है और उनकी फाइनेंशियल वैल्यू क्या है। और ब्रांड फाइनेंस ने क्वीन एलिजाबेथ की डायमंड जुबली पे, जब 2012 में डायमंड जुबली थी, उस समय ये जान जांच से से हिसाब लगाने की कोशिश की थी कि ब्रांड क्वीन एलिजाबेथ या ब्रांड बकिंघम पैलेस, पैलेस लंदन जाने वाले लोगों के लिए वो ब्रांड ही है, क्योंकि आ, उसकी वैल्यू क्या है।
कितने रुपए?
तो ये माना गया कि तीन साल बाद 2012 के बाद इस ब्रांड की वैल्यू करीब करीब सत्तासी बिलियन डॉलर थी थी जो ब्रांड बकिंघम पैलेस की की वैल्यू थी। और यूके की इकोनॉमी में रॉयल फैमिली का, जिस फैमिली की चर्चाएं और कई सारे दृश्य भी आपके जहन में अगले पिछले अगले आ, कई दिनों तक, जब तक ये शोक और नए किंग का आना पूरा नहीं हो जाता, तब तक ये फैमिली लगातार आपके चर्चा में है और हमारी हमारी सुर्खियों में रहेगी। उसका यूके की इकोनॉमी में जो कंट्रीब्यूशन था वो, ये 2015 का आंकड़ा है, 1.8 बिलियन डॉलर का था। यानी रॉयल फैमिली यूके की इकोनॉमी में करीब 1.8 बिलियन डॉलर का कंट्रीब्यूशन करती थी अर्थव्यवस्था में, जो कि पाउंड में 1.15 बिलियन था उस उस समय की आ, के एक्सचेंज रेट के आधार पर। और सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है, आ, दिलचस्प बात है, जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन ब्रिटेन या यूके की इकोनॉमी में रॉयल फैमिली का है, वो सिर्फ और सिर्फ टूरिज्म से है, क्योंकि रॉयल फैमिली की एसेट्स, उनके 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 इतिहास से जुड़ी हुई जुड़ा हुआ हिस्सा ब्रिटेन और लंदन के टूरिज्म का सबसे बड़ा हिस्सा है, और इसीलिए ये इतना बड़ा ब्रांड है जो ब्रिटेन की की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करता है। तो मुझे लगा कि एलिजाबेथ के निधन पर ये जानकारी इस दृष्टि से समझा जाए कि किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में इतिहास की भी आपका अपना एक मूल्य होता है, और वो मूल्य कैसे उस देश की अर्थव्यवस्था को कंट्रीब्यूट करता है, ये देखने के, ये बताने के लिए लंदन का यह उदाहरण सबसे उपयुक्त है।